So hello friends, welcome back again with our fresh new video. जिनको भी हाइट बढ़ाना है इस वीडियो को एंड तक देखना, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। Bad Habits हर किसी के अंदर रहता है, आपके अंदर है, मेरे अंदर है, लेकिन कुछ Bad Habits ऐसा होता है जिसे हम लोग पाल पोस के रखते हैं एंड फाइनली क्या करता है, हमारा हाइट को स्टॉप करता है। एंड ये Bad Habits बचपन से हमारे साथ रहता है, जैसे कि मेरे साथ भी था। एंड फाइनली मैंने अपना हाइट को कब बढ़ाया था आपको पता है? 18 साल के बाद मैंने 10 इंचेस बढ़ाया था। मैंने सारा Bad Habits को स्टॉप किया एंड मैंने Bad Habits को पीछे छोड़ दिया एंड गुड हैबिट्स को अपनाया, जिससे मेरा हाइट बढ़ना चालू हो गया एंड आपका भी हाइट बढ़ेगा। देखो, बचपन से आप Bad Habits को फॉलो करते आ रहे हो, जैसे कि बाहर का चीज खाना, बैठे रहना, बहुत सारा Bad Habits है जो मैं आगे आपको बताने वाला हूं। तो ये क्या करता है, आपका हाइट को इंपैक्ट करता है, because इससे क्या होता है, आपका बॉडी वीक पड़ते जाता है, आप कमजोर होते जाते हो, बॉडी में बहुत सारा प्रॉब्लम्स होता है, हार्मोनल इंबैलेंस होता है, आपका बोन्स वीक पड़ जाता है, आपका बोन डेंसिटी कम हो जाता है, बहुत सारा प्रॉब्लम्स होता है, आपका मेटाबॉलिज्म खराब होता है, जिससे क्या होता है, आपका हाइट नहीं बढ़ता है। तो आपको Bad Habits को स्टॉप करना होगा। एंड जिनका भी हाइट नहीं बढ़ रहा है, आप बहुत ट्राई कर रहे हैं हाइट बढ़ाने के लिए, आप मेरे से ऑनलाइन ट्रेनिंग ले सकते हो। मैं ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूं थ्रू व्हाट्सएप। उसके लिए आपको मेरा मेल आईडी पे कांटेक्ट करना है। मेल आईडी में अगर आपको कांटेक्ट करना नहीं आता है, आप यूट्यूब से सीख लो। आप यूट्यूब पे एक चीज सर्च करो, how to message on mail ID, आपको पता चल जाएगा। मेल आईडी पे कांटेक्ट करो, वहां पे मैं आपको रिप्लाई दूंगा। एंड ट्रेनिंग का ये फायदा कि आप मेरा गाइडेंस में रहेंगे कि क्या करना है, नहीं करना है, किसको ऊपर करना है, किसको नीचे करना है, क्या छोड़ना है, क्या ऐड करना है, टोटली आप मेरा गाइडेंस में रहेंगे, जिससे आपको हाइट बढ़ाने में बहुत ज्यादा फायदा होगा। तो kindly contact on my mail ID and charges बहुत ही लो है, आप इजीली अफोर्ड कर सकते हैं। फीस बहुत कम है, ठीक है, इतना कम फीस होता नहीं है। एंड अगर आपके पास उतना पैसा है नहीं, आप एक दो महीना वेट करके आप ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हो, पैसा थोड़ा बहुत इकट्ठा कर लो, आप ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। एंड फ्री ट्रेनिंग नहीं प्रोवाइड किया जाता है। तो वीडियो को आपको जरूर एंड तक देखना है, ठीक है। तो अभी मैं आपको Bad Habits के बारे में बताने वाला हूं एंड स्पेसिफिकली ये सब आपका हाइट को जरूर इंपैक्ट करेगा एंड ये सब होते आ रहा है आपके साथ। नंबर वन क्या है, आपका ब्रेकफास्ट सही नहीं होना। आप लोग ब्रेकफास्ट को स्किप करते हैं, कभी कभार खाते नहीं है, या ब्रेकफास्ट में चाय रोटी रहता है, अनसंट खाना रहता है, जिससे क्या होता है आपका बॉडी को न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता। एंड ब्रेकफास्ट हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। होल नाइट हम लोग सोते हैं, पेट खाली रहता है, फिर ब्रेकफास्ट जब आप स्किप करते हैं तो क्या होगा, बॉडी को न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाता। फिर दोपहर में हम लोग लंच करते हैं एंड उस टाइम आपका एपिटाइट एकदम डाउन हो जाएगा, ठीक है। एंड इससे आपके लीवर किडनी में स्ट्रेस पड़ता है, आपका मेटाबॉलिज्म खराब हो जाता है एंड इंटरनली आपका बॉडी वीक पड़ते जाता है, जिससे आपको पता नहीं चलता, because अभी आपका एज कम है। जब आपका एज ज्यादा होगा फिर आपको पता चलेगा कि आपने अपना बॉडी के साथ किया क्या है।
एंड आपको बैलेंस्ड मील लेना है जिसमें आपका प्रोटीन, कार्ब्स, फैट रहेगा। फल सब्जी बिल्कुल ना भूले। एंड डेली आपको 4 से 5 लीटर पानी पीना है। उसके बाद सेकंड Bad Habit क्या है, मैक्सिमम टाइम हम लोग बैठे रहते हैं। आपको फिजिकली एक्टिव रहना है। आपको एक चीज समझना है, भगवान ने जो हमें ये बॉडी दिया है, मसल्स दिया है, इसको काम करने के लिए दिया है। अगर आप मैक्सिमम टाइम बैठे रहेंगे तो आपका मसल लॉस होगा, मेटाबॉलिज्म वीक होगा, आपका एपिटाइट कम होगा, बॉडी में हार्मोनल इंबैलेंस होगा। पहले जमाने के लोग बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रहते थे। आप अफ्रीका के कुछ पार्ट्स में चल जाओ जहाँ पे ट्राइबल लोग रहते हैं एंड देखना वो लोग कितना ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रहते हैं। जैसे कि खाना ढूंढने के लिए वो लोग हंटिंग पे जाते हैं, तो दिन भर खाना ढूंढते रहते हैं एंड कहाँ कहाँ दूर दूर 40 किलोमीटर 50 किलोमीटर पैदल चल जाते हैं, फिर पहाड़ में चढ़ते हैं, ठीक है, पेड़ में चढ़ जाते हैं। तो इससे क्या होता है, उनका बॉडी का पूरा मसल्स काम करता है, पूरा बॉडी काम करता है। एंड ऊपर वाले ने जो हमें ये बॉडी दिया है, इसको काम करने के लिए दिया है, बैठे रहने के लिए नहीं दिया है। जितना बैठे रहेंगे बॉडी में उतना ज़्यादा इम्बैलेंस होगा, ठीक है, आपका बॉडी का जो संतुलन है, बैलेंस है, वो पूरा बिगड़ जाएगा। तो आपको हमेशा ये चीज़ ट्राई करना है कि मैं फिजिकल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहूंगा। जितना आप रहेंगे आपको उतना फायदा होगा। जैसे आप सीढ़ी चढ़ते हैं, आप मार्केट जाते हैं पैदल, फिर साइकिलिंग करते हैं, दौड़ते हैं, भागते हैं, तो आप फिजिकल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है। बैठे रहने से तो अच्छा है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट हैबिट है कि आपको एक्सरसाइज करने में कोई इंटरेस्ट नहीं रहता है। फिर बाहर में गेम्स खेलना जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, इस समय कुछ इंटरेस्ट नहीं है। हाँ, कभी कभार खेले तो दूर का बात है, लेकिन रेगुलर आप इन्वॉल्व नहीं रहते हैं। एंड अगर आप इन्वॉल्व नहीं रहेंगे तो आपका बॉडी में कमी तो होगा यार, because ये सब करने से आपका बॉडी स्ट्रांग होता है, मजबूत बनता है। मजबूत बनेगा तब ना आपका हाइट बढ़ेगा, फिर आपका बोन्स कमजोर पड़ेगा, बहुत सारा प्रॉब्लम होता है। बार बार एक चीज को मैं कितना कहूँ आपको, हर वीडियो में आपको बताता हूँ, ठीक है, आपको याद दिलाते रहता हूँ, आप सुनते नहीं हो। प्रॉब्लम किसका है, आपका है। उसके बाद आप लोग हेल्दी फूड्स को इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं, आप लोग को बस चाहिए टेस्ट, ठीक है। फिर और एक बहाना मारते हो, यार पैसा नहीं है। घर में भी अच्छा अच्छा खाना बनता है, different type of vegetables add करो, फल ऐड करो, दूध, दही, ये सब ऐड करो, फिर मछली, चिकन, ये सब बनता है, इसको ऐड करो, मटन ऐड करो। डेली तो नहीं बनता है, ठीक है, मानता हूँ, लेकिन दूध, दही, फिर आपका चना, दाल, दाल का क्वांटिटी बढ़ा दो, राजमा बढ़ा दो, सोया चंक्स ऐड कर दो, ये सब तो सस्ता आता है। अगर आप बहाना मारेंगे तो बहाना मारने के लिए हजार जगह है, अगर आप करना चाहेंगे तो आप एनी how करेंगे। बस माइंड में आपको ठान लेना कि मैं करूंगा, अगर दिल से करेंगे तो आप उसको एनी how पूरा करेंगे। एंड अगर आप ये ठान लेंगे कि यार ये नहीं होगा, नहीं होगा, तो फिर होगा ही नहीं, कभी भी नहीं होगा।
उसके बाद बैड पोस्चर, ऐसे खड़े रहना, ऐसे बैठे रहना, कोई बॉडी में एनर्जी नहीं है। हमेशा गुड पोस्चर मेंटेन करो, वरना आपका बैकबोन पे, आपका नीज पे स्ट्रेस पड़ता है, जो क्या करता है आपका हाइट पे एक बैड इंपैक्ट डालता है। तो हमेशा गुड पोस्चर मेंटेन करो, कुछ भी काम कर रहे हो पोस्चर को मेंटेन रखो। उसके बाद जो लास्ट हैबिट है that is proper नींद नहीं लेना। आपको 8 घंटे का स्लीप लेना है। अगर आप 4 घंटे सोते हो, 5 घंटे सोते हो, तो ये जरूर आपका हाइट को इम्पैक्ट करेगा, because sleep is most important. जब आप सोते हो तभी आपका हाइट बढ़ता है, ठीक है। तो वीडियो को एंड करना चाहूंगा, मिलता हूं नेक्स्ट एक जबरदस्त वीडियो के साथ। Until peace, bye, take care, love you.